डियर स्टूडेंट, आज हम स्टार्ट करते हैं अंतरिक्ष में बिंदु, यानी कि पॉइंट इन स्पेस। एक्चुअली इसमें थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री की बात की जा रही है। जैसा कि जानते हैं द्विविमी निर्देशांक या टू डायमेंशनल ज्योमेट्री में, ठीक है, द्विविमी निर्देशांक में हम किसी तल में प्रयोग करते हैं और जैसे एक्स वाई हो गया, फिर वाई जेड हो गया, इस तरह का जो अक्षों से इसकी दूरी को बताता है, ठीक है। यह क्यों निर्देशांक दिया जाता है? क्योंकि वह अक्षों से उनकी दूरियों को बताता है कि कितनी दूरी पर वह बिंदु है। किंतु अंतरिक्ष में किसी बिंदु की स्थिति ज्ञात करने के लिए, जैसा कि इसमें दिया हुआ है, एक्स वाई जेड का प्रयोग करते हैं, क्योंकि यहाँ थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री आ जाता है, त्रिविमीय निर्देशांक ज्यामिति आता है, जिसमें यह बताया जाता है कि किसी बिंदु को तीन निर्देशांक से हम निरूपित कर सकते हैं, या जो बिंदु तीन निर्देशांक तलों को परस्पर एक, यानी कि जो परस्पर लंब होते हैं उनसे हम निरूपित करते हैं। तो अतः हम यहाँ से देखते हैं कि नियामक अक्ष तथा समतल क्या है ये। हम्म? तो हम यहाँ जो है चित्र में देखते हैं कि नियामक जो है अक्ष या समतल क्या है। तो जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं, यहाँ पर यक्स, जेड और वाई, ठीक है, तीन निर्देशांक यानी कि तल बनाए गए हैं, यानी कि अक्ष बनाए गए हैं, जिनको हम नियामक अक्ष कहते हैं, ठीक है। तो और यह बिंदु ओ जो है, यहाँ पर बिंदु ओ, यह मूल बिंदु होता है, ठीक है। अब हम इसको देखते हैं कि यदि वो बिंदु मूल बिंदु है तो रेखाएँ X X dash, Y Y dash और जेड जेड डैश निर्देशांक अक्ष कहलाते हैं, जो क्रमशः यक्स अक्ष, वाई अक्ष तथा जेड अक्ष को प्रदर्शित करती हैं या शो करती हैं। हम्म। अब इसमें जो अक्ष होते हैं एक्स ओ वाई, जो तल हैं X O Y, Y O Z और जेड ओ एक्स, ये देखिए तीन तल हैं, और यहाँ पर X O Y, Y O Z और जेड ओ एक्स समतल कहलाते हैं, ठीक है। अब जो क्रमशः यक्स वाई तल, वाई जेड तल और जेड एक्स तल के नाम से जाने जाते हैं। अंतरिक्ष में किसी बिंदु के निर्देशांक कैसे होंगे, किस कंडीशन में कौन सा निर्देशांक आएगा, इसको चलिए हम बताते हैं विस्तृत रूप में। अंतरिक्ष में किसी बिंदु के निर्देशांक, जैसे एक्स वाई तल में प्रत्येक बिंदु का जेड नियामक शून्य होगा। अगर हम केवल एक्स वाई तल लेते हैं तो इसमें जेड का जो यानी निर्देशांक होगा, मान लीजिए ये एक्स है और ये वाई है, यहाँ फिर से हम बता, बना देते हैं, ये एक्स, ये एक्स है और ये वाई है, तो ये एक्स वाई तल कहलाएगा और इसमें जेड का कोई निर्देशांक नहीं है, तो इसलिए यह जेड का निर्देशांक क्या होगा, जीरो होगा, यानी कि जेड नियामक शून्य होगा। ठीक है, अब हम देखते हैं वाई जेड तल के प्रत्येक बिंदु पर यक्ष नियामक शून्य होगा, एकदम उसी तरह से, और जेड एक्स तल में प्रत्येक बिंदु पर वाई नियामक शून्य होगा, जहाँ जैसा कि इसमें लिखा है। और यक्स अक्ष पर जो है प्रत्येक बिंदु का जो निर्देशांक होगा वह यक्स जीरो जीरो होगा, जैसा कि इसमें दिया हुआ है। यक्स अक्ष पर प्रत्येक बिंदु का निर्देशांक एक्स जीरो जीरो, वाई अक्ष पर प्रत्येक बिंदु का निर्देशांक जीरो वाई जीरो होगा और जेड अक्ष पर प्रत्येक बिंदु का निर्देशांक जीरो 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 जेड होगा, यानी कि जीरो जीरो जेड होगा। ठीक है, अब हम आ जाते हैं सूत्र पर, जो कि दूरी निकालने के लिए दिया हुआ है। जैसा कि आप टू डायमेंशन ज्योमेट्री में भी जानते हैं, दूरी निकालने के लिए दिया हुआ था तो टू डायमेंशन में एक्स और वाई केवल रहता है और थ्री डायमेंशन में एक्स वाई जेड तीनों हो जाता है। तो यहाँ दो बिंदु लिए गए हैं, जैसा कि आप देख रहे हो दो बिंदुएं हैं, पी एक्स वाई यानी कि X one Y one Z one तथा X two Y two Z two. आप यहाँ देखो तो इसमें क्या है, इनके बीच की दूरी अगर निकालने के लिए कहा जाता है तो यहाँ पे एक फार्मूला यहाँ पर दिया गया है, जो कि X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर और plus Z two minus Z one का होल स्क्वायर, और इन सभी का स्क्वायर रूट ले लेते हैं। ठीक है, फिर से एक बार हम रिवाइज करते रहे इसे कि जो पी एक्स, पी बिंदु जिसका निर्देशांक X one Y one Z one तथा क्यू बिंदु या ओ बिंदु है जिसका निर्देशांक X two Y two Z two है, तो ऐसे दो बिंदुओं के बीच की दूरी निकालने के लिए, ठीक है, अंडर रूट हम ले लेंगे X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का whole square plus Z two minus Z one का होल स्क्वायर। ये क्लियर है। अब बिंदु पी एक्स वाई तथा मूल बिंदु जीरो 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 से दूरी अगर निकालेंगे तो देखिए यहाँ पर X one Y one Z one के जगह पर एक्स वाई जेड दिया हुआ है और X two Y two Z two के जगह पर जीरो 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 दिया हुआ है। अतः यह दूरी जो होगी वह under root X minus zero whole square plus Y minus zero whole square plus Z minus zero whole square, यानी कि यह X square plus Y square plus Z square ये दिया हुआ है। अच्छा, उसी तरह के आ, इसमें यह दिया गया है कि अगर यक्ष यक्स अक्ष से दूरी पी बिंदु की निकालनी हो, वाई अक्ष से दूरी पी बिंदु की निकालनी हो, जेड अक्ष से दूरी पी बिंदु की निकालनी हो तो आप कैसे निकालेंगे? तो इस स्थिति में आप क्या करेंगे कि पी बिंदु से जो है यक्स वाई जेड की अगर दूरी निकालनी हो यक्स अक्ष से, तो यक्स अक्ष पर आप जानते हो कि यहाँ पर वाई और यानी कि यक्स का यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि यक्स माइनस यक्स जो है वो रहेगा ही नहीं। तो इसका मतलब है कि y square plus z square होगा, ठीक है। अगर यक्स वाई जेड की दूरी वाई एक्स से निकालनी है तो वहाँ वाई गायब हो जाएगा, यानी कि x square plus z square होगा। और पी बिंदु से एक्स वाई जेड की दूरी जो है जेड एक्सिस से निकालना है तो यहाँ जेड, यानी कि जिस एक्सिस से निकाल रहे हो वही वहाँ पर एब्सेंट हो जाएगा, वही एक्सिस का मेजरमेंट वहाँ एब्सेंट रहेगा, ठीक है। अब चलिए एक क्वेश्चन हम देखते हैं एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट वन से, यानी कि ये दिया हुआ है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है कि बिंदु जो है थ्री फोर फाइव और minus one three minus three के बीच की दूरी ज्ञात करें। ये दूरी निकालने के लिए दिया हुआ है। और बिंदु जो है बिंदु में थ्री फोर फाइव तथा minus one three minus three के बीच की दूरी हम देखते हैं x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर है। तो हम यहाँ पर इसका मेजरमेंट लिख देते हैं। तो यहाँ पर माइनस वन माइनस थ्री का होल स्क्वायर, जैसा कि आप देख रहे हो, माइनस वन माइनस थ्री का होल स्क्वायर इसमें, और थ्री माइनस फोर का होल स्क्वायर इसमें, और माइनस थ्री माइनस फाइव का होल स्क्वायर इसमें आ गया। अब इस हिसाब से हम देखें minus one minus three minus four का होल स्क्वायर होगा, माइनस यानी three minus four minus one का होल स्क्वायर तथा minus three minus five eight का होल स्क्वायर होगा, माइनस एट का होल स्क्वायर। अतः यहाँ पर sixteen plus one plus sixty four आ जाएगा, जो कि सभी को ऐड करने पर हमें मिलेगा एट्टी वन, और एट्टी वन का स्क्वायर रूट होगा नाइन। अतः यह इसका आंसर नाइन यूनिट होगा, ठीक है, नाइन इकाई, ठीक, धन्यवाद।